Hey everyone, welcome back to my new blog. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। सो मैं रेडी हो चुकी हूँ, तो मैं जा रही हूँ घूमने के लिए। kolkata का बहुत ही फेमस जगह है, तो मैं वहाँ पे जा रही हूँ। तो आप लोग ब्लॉग देखने से आप लोग को पता चलेगा कि कहाँ पे मैं जा रही हूँ। तो आप लोग ब्लॉग को कंटिन्यू देखो। तो चलो मैं निकलती हूँ और बाहर जाके मैं अपना आउटफिट भी दिखाऊंगी। तो चलो गाइस, मैं निकल रही हूँ, बाय।
सो गाइस, मैं फाइनली निकल चुकी हूँ और राइट साइड में रविंद्र सदन दिख रहा है और इसके जस्ट पास में ये विक्टोरिया आप लोग को दिख रहा होगा, जो कि लाइट चल रही है अभी शाम के टाइम पे। और मैं महा फ्लाईओवर से जा रही हूँ और मैं फाइनली पहुँच चुकी हूँ डेस्टिनेशन में। तो मैं आज आई हूँ Princep Ghat और आप लोग को मैं इसका अंदर का पूरा डेकोरेशन और इंटीरियर सब कुछ दिखाऊंगी, टाइमिंग वगैरह भी सब कुछ बता दूंगी। तो आप लोग भी आ सकते हो, विजिट कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं एंटर की और यहाँ पे सबसे पहले मेरे को एक फील्ड दिखा बहुत ही बड़ा और सामने में जो ब्रिज दिख रहा है वो सेकंड ब्रिज है, vidyasagar bridge हम लोग उसको बोलते हैं। तो चलो और अंदर की तरफ और आप लोग को मैं अंदर का व्यू दिखाऊंगी। यहाँ पे गाइज आप लोग देख सकते हो कि Train लाइन भी है और अभी Train आने वाली है। तो चलो आप लोग को मैं दिखाती हूँ। और ये सेकेंड ब्रिज Princep Ghat को और ज़्यादा ब्यूटीफुल करती है। और देखो यहाँ पे Princep Ghat एक Train Station भी है, तो आप लोग आराम से आ सकते हो Train के थ्रू भी। तो देख लो यहाँ पे लिखा भी हुआ है Princep Ghat.
तो गाइज अभी Train आ रही है, तो आप लोग को मैं दिखाऊंगी। यहाँ पे Train आती है और अभी इधर से माझेरहाट जाएगी, तो दमदम की तरफ से आ रही है। तो मैं भैया के लिए वेट कर रही हूँ, तो अभी जस्ट आएगी और भैया भी आ जाएंगे, फिर हम लोग घूमेंगे। तो आप लोग यहाँ पे भी उतर के आ सकते हो Princep Ghat. तो अभी जस्ट घुस ही रही है, आ ही गया।
और गाइज ये लोकल Train है, तो लोकल Train का प्राइस उतना हाई नहीं रहता है, तो आप पाँच रुपया दस रुपया में आप बहुत दूर तक ट्रैवल कर सकते हो। और Train आ चुकी है और भैया जस्ट उतरेंगे और फिर हम लोग इधर पे घूमेंगे। तो ये लोकल Train का व्यू है, बहुत ही अच्छा लगता है लोकल Train में ट्रैवल करना। तो चलो भैया उतर चुके हैं और हम लोग अभी दूसरे तरफ चलते हैं। तो इधर पे घाट भी बना हुआ है और आप लोग देख सकते हो welcome to the beautified bank of Ganga river, जो कि Hoogly River है। तो Hoogly River की तरफ हम लोग चलते हैं, आप लोग को दिखाते हैं। रेल लाइन क्रॉस करके मैं आ चुकी हूँ इस तरफ पे और यहाँ पे दोनों भैया आ चुके हैं और भैया अभी दूसरे वाले भैया को दिखा रहे हैं, यहाँ पे समझा रहे थे। तो यहाँ पे आप लोग टाइम वगैरह देख लो, यहाँ पे लिखा हुआ है। और ये है Princep Ghat का जो बहुत ही फेमस घाट है और इसका नाम है Princep Ghat, इसलिए रखा गया क्योंकि वो जो बिल्डिंग था ना पीछे, आप लोग को मैं लेके जाऊंगी, उनका नाम से रखा गया है इस घाट को। और जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल है यार। और यहाँ पे ना मूवी वगैरह का भी शूट होता है, चाहे बंगाली मूवी हो या बॉलीवुड का मूवी हो, इस घाट पे बहुत सारा मूवी शूट हुआ है। तो आप लोग अगर नोटिस किए होंगे तो कमेंट पे ज़रूर बताना। और यहाँ पे बोटिंग भी आप कर सकते हो, ढाई सौ रुपये लेता है। और आज का मेरा आउटफिट आप लोग देखो और कमेंट ज़रूर करना कि आज का आउटफिट आप लोग को कैसा लगा और मैं कैसी लग रही हूँ, कमेंट ज़रूर करना।
और गाइज़ आप लोग तो ये भैया को जानते ही है, मेरे मासी का बेटा है और साथ में ये मेरा मामा का बेटा है, तो दोनों आए हैं घूमने के लिए। तो चलो अभी घूमते आप लोग को भी दिखाऊंगी मैं। तो पहले घाट देख लो कितना मस्त है। और यहाँ पे शाम के टाइम पे आना गाइस, क्योंकि शाम के टाइम पे लाइट वगैरह ऑन हो जाती है तो आप लोग को व्यू वगैरह देखने में बहुत ही मस्त लगेगा। और अभी थोड़ा कीचड़ है, थोड़ा गर्मी आने से ये सब क्लियर हो जाता है, बहुत ही अच्छा लगता है Ganga Ghat में गर्मी के दिन बैठने में। और यहाँ पे रोज़ भी मिल रहा है, तो आप लोग को रोज़ चाहिए बताना। तो चलो मैं पहले फुचका खाऊंगी। तो फुचका स्टॉल पे मैं पहुँच चुकी हूँ और खा के मैं आप लोग को टेस्ट बताऊंगी कि यहाँ का फुचका कैसा लगा। तो गाइज़ यहाँ का फुचका ठीक ठाक लगा, उतना अच्छा नहीं था, तो मेरे को ठीक ठाक लगा, उतना खास नहीं लगा। जो रिव्यू है मैं तो बताऊंगी आप लोग को। और मैं आ चुकी हूँ झालमुड़ी खाने के लिए। तो गाइज़ यहाँ का झालमुड़ी आप लोग ट्राई कर सकते हो, बहुत ही अच्छा था, बहुत ही मतलब यहाँ का झालमुड़ी के आगे मैं कहीं पे नहीं खाई हूँ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था सच में। तो आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई करना और यही भैया के पास आके लेना। अब मैं आ चुकी हूँ आप लोग को दिखाने के लिए। तो देख लो यहाँ पे पिक्चर लगा हुआ है और यहाँ पे Princep Ghat Monument के बारे में लिखा गया है, तो आप लोग एक बार पढ़ लेना कि ये मॉन्यूमेंट का क्या खासियत है। तो यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ है और यहाँ पे ना बंगाली में भी लिखा हुआ है, तो जो लोग को बंगाली पढ़ने आता है तो वो लोग बंगाली है, जो लोग को इंग्लिश आती है वो लोग इंग्लिश पढ़ सकते हो। और यही मॉन्यूमेंट का नाम है Princep Ghat Monument. चलो गाइज आप लोग को मैं दिखाती हूँ एकदम क्लियर करके, ताकि आप लोग भी आओ और इस व्यू का मज़ा ले सको। खास करके यहाँ पे गाइज आते हैं सबको अपना Pre Wedding शूट के लिए और Movies वगैरह के लिए। तो यहाँ पे परिणीति मूवी जो बीच में आप लोग को दिख रहा है ना गली टाइप का, वहाँ पे परिणीति मूवी का शूटिंग भी हुआ है। आप लोग देखना सैफ अली खान पियानो जो बजाता है ना यहीं पे हुआ है। और बहुत सारा बॉलीवुड मूवी शूट हुआ है। आप लोग कमेंट पे बताना आप, अगर आप लोग नोटिस किए होंगे तो। और बंगाली मूवी का तो शूटिंग होता ही है और अभी तो Pre Wedding शूट भी चलते रहते हैं यहाँ पे। और गाइस पहले ना ये बाउंड्री जो वाल है ये खुला हुआ था तो सब अंदर पे भी जाते थे पर गंदगी फैला देता था, पर इसके लिए ना अभी ये गवर्नमेंट की तरफ से घेर दिया गया है, अभी कोई जा नहीं सकते हो क्योंकि गाइस सब गंदगी करेगा तो ये बचेगा नहीं, ठीक से रहेगा भी नहीं। मेंटेन किया जाता है गवर्नमेंट की तरफ से। यहाँ पे लिखा हुआ है जेम्स प्रिंसेप, उनके नाम से रखा गया है। और गाइस ये बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगा, आप लोग शाम के टाइम पे ज़रूर आना। और यहाँ पे एक एलिफेंट भी बनाया गया है घास से। और व्यू देख रहे हो चारों तरफ, मैं आप लोग को घूम के दिखा रही हूँ ताकि आप लोग को भी आके घूमने में मज़ा आएगा। और जो लोग नहीं आ पाओगे आप लोग मेरे वीडियो के थ्रू भी मज़ा ले सकते हो, देख सकते हो। देखो कितना मस्त लग रहा है ना। मैं अब पीछे के पोर्शन में भी आ चुकी हूँ, तो यहाँ से भी सेम लुक है जो सामने से आप लोग को दिखेगा। मैं चारों तरफ आप लोग को घूम के दिखा रही हूँ। और यहाँ पे पेड़ वगैरह भी है। और यहाँ पे ना गाइस बहुत बड़ा फील्ड है, तो आप लोग फील्ड में भी बैठ के पिकनिक वगैरह कर सकते हो।
और गाइज यहाँ पे ना रेल लाइन के जस्ट पास में जो आप लोगों को घाट दिखा है, तो इस रास्ते से भी आप बाबू घाट जा सकते हो, पर अभी बंद हो चुका है। देखो कितना खाली हो चुका है, तो मैं आप लोग को नहीं दिखा पाई।
गाइस फाइनली Princep Ghat बंद हो गया, तो हम लोग निकल रहे हैं। साढ़े आठ बज चुका है, साढ़े आठ बजे सबको को निकाल देता है। तो मैं आप लोग को घर जाके यहाँ का लोकेशन और टाइम वगैरह सब कुछ बता दूंगी। तो चलो मैं घर निकलती हूँ। और देख रहे हो कितना खूबसूरत है, बहुत ही अच्छा है, बहुत ही ब्यूटीफुल है। तो चलो मैं घर जाती हूँ, फिर आप लोग को डिटेल्स शेयर कर दूंगी कहाँ पे कैसे आना है, कितना बजे ओपन रहता है, क्या है सब कुछ।
चलो गाइस मैं निकल रही हूँ क्योंकि अभी बंद हो चुका है और आप लोग को एक बार मैं बाहर से व्यू दिखा देती हूँ। चलो तो आप लोग भी देख लो कितना ब्यूटीफुल लग रहा है, देखो तो बहुत ही मस्त है। और शाम को ज़रूर आना। और जाते आते मेरे को ईडन गार्डन मिला, देखे ही होंगे मेरे ब्लॉग में कि मैं ईडन पे आई थी आईपीएल देखने के लिए। इस साल भी अगर मिलेगा टिकट तो ज़रूर आऊँगी। तो आप लोग को ही मैं दिखा दी, बहुत ही ब्यूटीफुल व्यू है और एकदम पास में ही है ईडन गार्डन के जस्ट Princep Ghat. तो आप लोग आ सकते हो और इस प्लानेट के थ्रू भी आ सकते हो। तो मैं आप लोग को घर जाके गाइस डिटेल्स वगैरह सब बता दूंगी कि कैसे क्या आप जा सकते हो और कहाँ पे लोकेशन है।
सो गाइज मैं फाइनली घर वापस आ चुकी हूँ Princep Ghat से। तो आप लोग को मैं लोकेशन बता देती हूँ कि आप लोग कैसे जा पाओगे। तो आप लोग अगर लोकल Train यूज़ करते हो तो Princep Ghat स्टेशन में उतर के आप लोग ब्लॉग में देखे होंगे कि स्टेशन है वहाँ पे, तो वहाँ से उतर के आप लोग जा सकते हो। और अगर बस के थ्रू आप लोग जाना चाहते हो तो पहले तो आप लोग को इस प्लानेट तक मेट्रो करके जाना पड़ेगा। अगर आप लोग का कार वगैरह है तो कोई नहीं, आप लोग आराम से जा सकते हो। और अगर मेट्रो से जाते हो तो इस प्लानेट मेट्रो में उतरना, वहां से बस लेके Princep Ghat तक जाती है बस। आप लोग वैसे करके भी जा सकते हो और बाबू घाट में उतर के भी पैदल जा सकते हो, क्योंकि पैदल अगर जाओगे बाबू घाट से Princep Ghat तो बहुत कुछ देखने भी मिलेगा आप लोग को और व्यू भी बहुत अच्छा रहता है शाम के टाइम का। तो इस तरह से आप लोग जा सकते हो। और मैं टिकट के बारे में बता दूं तो वहाँ पे कोई टिकट नहीं लगता है। और जो Princep Ghat का आप लोग देखे ना, जो बिल्डिंग था मेन, तो वो ना पहले अलाउ था, पहले वो रेलिंग टाइप का बना हुआ जो अभी देखे ब्लॉक में वो नहीं था। पहले आप लोग जाके फोटोशूट अंदर में करते थे, पर बात है कि सब जाके गंदगी फैला देते हैं ना, तो इसलिए गवर्नमेंट की तरफ से वो दिया गया ताकि वो अच्छा रहे। तो अच्छा ही किया गया ताकि कोई गंदगी फैला भी नहीं सके और बहुत दिन तक के रहे और मेंटेन भी तो करना पड़ता है इसलिए। तो गाइज आप लोग जाके वहाँ पे आराम से फोटोशूट कर सकते हो। बड़ा सा फील्ड है और बहुत सारा Pre Wedding शूट वहीं पे होता है और बहुत सारा Movies का भी शूटिंग वहाँ पे हुआ है।
तो चलो आप लोग को मैं इन्फॉर्मेशन बता दी कि कैसे जाना है, कोई टिकट नहीं लगेगा। इस आप लोग को टाइमिंग में बता देती हूँ। तो वहाँ पे लिखा हुआ था कि सुबह पाँच बजे से रात का ग्यारह बजे तक, पर रात का ग्यारह बजे तक नहीं खुला रहता गाइस। आप लोग ब्लॉग में देखे होंगे कि साढ़े आठ बजते बजते वो लोग बंद कर दे रहे थे, तो साढ़े आठ बजे तक आप मैक्सिमम टाइम रह सकते हो। तो ये क्लोजिंग टाइम था और सुबह का टाइम पे खुल जाती है। तो चलो गाइज मैं ब्लॉग को एंड करती हूँ। अगर अच्छा लगे तो please like comment share and subscribe जरूर कर देना। बहुत जल्द नेक्स्ट ब्लॉग में मिलूंगी, तब तक के लिए टाटा एंड टेक केयर।